दोस्तों, अगर आपको सिलाई का काम आता है, सिलाई का काम अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो आप Noida फ़ेज़ टू यानी कि Sector 88 में आकर सिलाई का काम कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सिलाई की बहुत सारी कंपनियाँ मिल जाएंगी, एक्सपोर्ट लाइन की भी कंपनियां मिल जाएंगी, जिनमें आप आकर जॉब कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। और अगर आपको सिलाई करनी नहीं आती है तो इन कंपनियों में और भी बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि हम आपको आगे इस वीडियो में बताने वाले हैं, जिनको करके आप अपनी जॉब पक्की कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे Mahalaxmi job service YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करना न भूलें, जिससे कि हमारी सभी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। फ्रेंड्स, इन कंपनियों के बड़े बड़े गोदाम होते हैं जहां पर कपड़े रखे होते हैं और जब इन कपड़ों की लेयर लगाई जाती है तो इन लेयर को लगाने के लिए एक से दो मेंबर की आवश्यकता होती है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि कपड़ों की लेयर कुछ इस तरीके से लगाई जाती है, जिसमें दो मेंबर कपड़े को खोलकर उसकी सेटिंग करते हैं, जिससे कि इनकी कटिंग करते समय इनमें सलवटें ना पड़े। आप चाहे तो कंपनी में लेयर लगाने का काम भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको कम से कम आठवीं पास होना जरूरी है। और अगर आप कपड़ों की कटिंग करने में एक्सपर्ट हैं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि किस तरीके से मशीन के द्वारा कपड़ों की लेयर की कटिंग की जाती है, और अगर आप कपड़ों की लेयर की कटिंग करने का अनुभव रखते हैं तो आप इन कंपनियों में इस पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरे नंबर का काम होता है वो होता है मार्किंग का काम। जी हाँ फ्रेंड्स, जब कपड़े की कटिंग हो जाती है तो फिर कपड़े की मार्किंग की जाती है। यह मार्किंग इसलिए की जाती है ताकि कपड़े का कलर डिसमैच ना हो। आप चाहे तो मार्किंग का भी काम कर सकते हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, कपड़े की मार्किंग कुछ इस तरीके से की जाती है। अगर आप कपड़े की मार्किंग का काम करना चाहते हैं तो आप किसी भी कंपनी में कपड़े की मार्किंग का काम कर सकते हैं। आप एक से दो महीने में ही कपड़े की मार्किंग में स्पीडली काम करना सीख जाएंगे। फ्रेंड्स, इसके बाद कटिंग किए हुए सभी पीस को सिलाई करने वाले डिपार्टमेंट में भेज दिया जाता है, जहां पर अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से टेलर मास्टर होते हैं और उनको उनके काम के अनुसार सभी कपड़ों की कटिंग प्रोवाइड करा दी जाती है। इसमें जो आपको काम मिलता है वो एक सिस्टम के अनुसार दिया जाता है। किसी का काम काज बनाने का होता है तो किसी का काम बाजू बनाने का होता है तो किसी को बटन लगाने का काम दिया जाता है। इसलिए यहाँ पर जो भी काम दिया जाता है वो उनकी कैटेगरी के अनुसार ही बांटा जाता है। आप चाहे तो इनमें से किसी भी काम को कंपनी में करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। इसके बाद जब कपड़ा बनकर पूरी तरीके से तैयार हो जाता है तो उसको चेकिंग डिपार्टमेंट में भेज दिया जाता है, जहां पर उस पीस की बड़ी बारीकी से जांच की जाती है कि उसमें चैन अच्छी तरीके से लगी है या नहीं, बटन प्रॉपर तरीके से लगे हुए है या नहीं, और उसकी जो सिलाई है वो अच्छे तरीके से लगी हुई है या नहीं, आदि सभी चीज़ों को बड़ी बारीकी से चेक किया जाता है। आप चाहे तो इस चेकिंग डिपार्टमेंट में भी काम करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, जब ये पीस बनकर तैयार हो जाता है तो इस पीस को प्रेस करने वाले डिपार्टमेंट के पास भेज दिया जाता है। यहाँ पर बहुत सारे वर्कर होते हैं जो पीस की सलवटें निकालने का काम करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रेस मशीन से यहाँ पर प्रेस कैसे की जाती है। यहाँ जो प्रेस का काम होता है वो स्टेप बाय स्टेप होता है। पहले स्टीम से प्रेस की जाती है और फिर स्टीम मशीन से प्रेस की जाती है। अगर कपड़े में कहीं दाग लग गया है तो उसको भी अच्छे तरीके से वॉश किया जाता है। आप चाहे तो प्रेसिंग डिपार्टमेंट में भी जॉब कर सकते हैं। प्रेस करने के बाद पीस को फोल्ड कर दिया जाता है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि पीस को फोल्ड करने के बाद किस प्रकार से पैक किया जाता है। आप चाहे तो पैकिंग डिपार्टमेंट में भी जॉब करके अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप सिलाई करना नहीं भी जानते हैं तो जिन भी पोस्ट के बारे में हमने आपको इस वीडियो में बताया है, आप किसी भी कंपनी में इनमें से किसी भी पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं और अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि जिन भी पदों के बारे में हमने आपको बताया है, इन पदों पर किसी भी कंपनी में आपकी जो सैलरी है वो क्या रहने वाली है। अगर आप Noida में किसी भी कपड़े की कंपनी में जाकर इनमें से किसी भी पद पर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जो आपकी सैलरी होगी वो पंद्रह हज़ार से लेकर के बीस हज़ार के बीच में होगी। और अगर आपको सिलाई और कटिंग करने का काम आता है, इसके साथ साथ आपको तीन से चार साल का एक्सपीरियंस है, तो आप किसी भी कंपनी में ट्राई करेंगे तो आपकी सैलरी तीस हज़ार से लेकर के पचास हज़ार के बीच में होगी। फ्रेंड्स, अगर आप Noida में किसी कपड़े की कंपनी में काम करना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने कुछ कपड़ों की कंपनियों का एड्रेस दिया हुआ है, जिन पर जाकर के आप विज़िट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आज की हमारी ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।